साथियों नमस्कार। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले से जुड़े हैं तो आपने हमारे काफ़ी सारे वीडियो देखे होंगे, जो कि हम 3D एलिवेशन के साथ आपके लिए लेकर आते हैं। यहाँ पर भी मैं एक सिंपल 3D डिज़ाइन लेके आया हूँ। सिंपल इसलिए कहूँगा कि ये जो डिज़ाइन है इसको एक बेसिक तरीके से तैयार किया गया है। अभी इसकी रेंडरिंग नहीं की, अगर इसकी रेंडरिंग कर देते तो आउटपुट इसका काफ़ी ज़्यादा बेस्ट आएगा, वो आप हमारे अगले वीडियो में देख पाएंगे। अभी मैं बात करूंगा इस डिज़ाइन की। तो ये जो डिज़ाइन है ये 26 गुणा 33 फीट के साइज़ के अंदर है, यानी इसकी जो फ्रंट से चौड़ाई है 26 फीट है और इसकी जो लंबाई है 33 फीट है। एक ही मंजिल का हमारा डिज़ाइन है। ऊपर की अगर बात करें तो यहाँ पे जो सीढ़ियाँ रहेंगी उनको ऊपर से कवर किया गया है। इसका फ़ायदा ये रहेगा कि अगर बारिश वगैरह आती है तो सीढ़ियों के थ्रू पानी अंदर नहीं जा पाएगा, या फिर आपके एरिया में बंदरों वगैरह का प्रकोप ज़्यादा तो यहाँ से आप इसको, ये जो दरवाज़ा यहाँ पे देख सकते हैं, आप बंद कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं इस डिज़ाइन की। इसमें मैं आपको बता देता हूँ, लो बजट हाउस है, काफ़ी कम एरिया में, लगभग 590 स्क्वायर फीट का एरिया है और पाँच से छः लाख रुपए बजट के हिसाब से ये जो घर है डिज़ाइन हो जाएगा आपका इसके अंदर। तो मैं इसका आपको ग्राउंड फ्लोर का जो स्ट्रक्चर है वो दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अंदर देखिए तीन बेडरूम है, दो पीछे बेडरूम है, आगे एक गेस्ट रूम है। अगर इस टाइप का आपको प्लान चाहिए, डिज़ाइन चाहिए, बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे WhatsApp नंबर पे हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे WhatsApp नंबर की जो डिटेल है वो आपके स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है, वहाँ से आप हमारे किसी भी टाइम इंडिया में कहीं से भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं। ये जो गेस्ट रूम है यहाँ पे आप देखेंगे, ये मुख्य दरवाज़ा रहेगा यहाँ से अंदर जाने के लिए। ये हमारी साइड में किचन है, सीढ़ियाँ रहेंगी पीछे, दो बेडरूम है और नीचे का लॉबी का एरिया है। यहाँ पे डाइनिंग टेबल बना सकते हैं। ये टॉयलेट बाथरूम रहेगा, आप कंबाइंड बना सकते हैं या फिर चाहे तो सेपरेटली इसको बना सकते हैं अलग से एरिया में, क्योंकि उसके लिए फिर आपको अलग-अलग टॉयलेट और बाथरूम अलग-अलग बनाएंगे तो दोनों के लिए अलग-अलग स्पेस चाहिए। इसलिए कम एरिया में बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप इसको कंबाइंड बनाएं, यानी दोनों को एक जगह एडजस्ट करें तो बेस्ट रहेगा। ये सिंपल और बेसिक डिज़ाइन है और देखने में भी आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ये भी बताना चाहूँगा, अगर आपको सिर्फ इस डिज़ाइन का आपको प्लान चाहिए, ये जो हमने आप वीडियो में देख रहे हैं, इसका आपको प्लान चाहिए तो इसका प्लान मैं आपको मात्र पाँच सौ रुपये में बना कर दूँगा, पूरा स्ट्रक्चर के साथ, पूरे डिटेल के साथ, पूरे मेजरमेंट के साथ। तो किसी भी इसमें आप हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं और आपको आपकी फ़ीस आने के एक से डेढ़ या दो घंटे बाद आपको ये डिज़ाइन आपके नाम के साथ तैयार करके दे देंगे पूरी डिटेल के साथ। बिल्कुल मैं आपको एक सजेशन भी देना चाहूँगा, अगर आप नया घर बनवाना चाहते हैं तो आर्किटेक्ट इंजीनियर की सलाह ज़रूर लें, उसमें आपके पाँच सौ, सात सौ, हज़ार रुपये खर्च हो जाएंगे, वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप एक अच्छा घर बना पाएंगे, हमेशा के लिए उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, एक अच्छा स्ट्रक्चर डिज़ाइन करवा पाएंगे। तो दोस्तों रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप भी हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सभी सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक करें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को भी दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और वीडियो देखने के लिए आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। धन्यवाद।